जय हिंद दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए रेलवे का प्रीवियस ईयर्स का क्वेश्चन लेकर आया हूं। आरआरबी रेलवे का प्रीवियस ईयर्स का क्वेश्चन है। इसमें आप लोगों को सत्ताईस हजार प्रश्न आप लोगों को बतलाए जाएंगे, जिसमें जीके जीएस दोनों ऐड है। टोटल आप लोगों को सत्ताईस हजार प्रश्न बताए जाएंगे। उन्नीस सौ बानवे से लेकर दो हज़ार चौबीस तक जितने भी प्रश्न आए हुए हैं एग्जाम में, सारे एग्जाम का क्वेश्चन आप लोगों को जीके जीएस का बतलाया जाएगा। डेली का आप लोगों को सौ प्रश्न बताए जाएंगे। साथ ही साथ आप लोग अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि रेलवे से संबंधित किसी भी प्रकार की जानकारी के अपडेट मिलते रहेगा। देखिए पहला प्रश्न जो है आप लोगों का भूगोल से है। झेलम नदी पर तुलबुल परियोजना स्थित है। झेलम नदी पर क्या है? तुलबुल परियोजना स्थित है। झेलम नदी कश्मीर में बहने वाली नदी है और तुलबुल परियोजना कश्मीर में स्थित परियोजना है। आप लोगों को ये सारी झेलम नदी से संबंधित प्रश्न है। जनगणना संघ सूची के अंतर्गत आता है। जनगणना किस सूची के अंतर्गत आता है? तो संघ सूची के अंतर्गत आता है। भारतीय संविधान भारत के राज्यों के संघ है के रूप में वर्णित करता है। भारतीय संविधान जो है भारत के को राज्यों का संघ है और एक वर्ण रूप में वर्णित करता है। भौतिक विज्ञान, देखिए ये जो आप लोगों को प्रश्न है, आप लोगों को मिली जुली प्रश्न है जो आप लोगों को रेलवे में प्रीवियस ईयर्स का पूछा हुआ है। शिफ्ट बाय शिफ्ट मैं आप लोगों को बतला रहा हूँ। दूरी का मात्रा प्रकाश है, राशियों का कुल संख्या बारह होती है। निकोल्स और जिन द्वारा सिनेमा का आविष्कार किया था। क्या किया था? सिनेमा का आविष्कार किसने किया था? तो निकोल और जिन ने किया था। रासायनिक विज्ञान से संबंधित देखिए प्रश्न है। ध्वनि एवं एक साथ दूसरे स्थान के जाने का प्रक्रिया को ध्वनि का संचरण कहते हैं। ध्वनि के एक स्थान से दूसरे स्थान के जाने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? ध्वनि संचरण कहते हैं। ध्वनि माध्यम में तरंग के रूप में चलती है। ध्वनि जो है माध्यम में तरंग के रूप में चलती है। अनुदैर्ध्य तरंग के निर्माण के लिए माध्यम की प्रत्यास्थता आवश्यक होती है। जो ध्वनि का तरंग है उसके लिए मध्यस्थता की प्रत्यास्थता आवश्यक होती है। जीव विज्ञान से संबंधित देखिए जीव विज्ञान में से प्रश्न आए हुए प्रश्न है जो विटामिन डी मछली में आकृति तेल में पाई जाती है। विटामिन मूल रूप से एंजाइम होते हैं। सबसे ज्यादा प्रोटीन पाने वाले मूल रूप से एंजाइम होता है। आठ मार्च को अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है। लिंगराज मंदिर भुवनेश्वर में अवस्थित है। पटाखा मकाऊ की मुद्रा को कहा जाता है। पटाखा किसको कहा जाता है? मकाऊ को मुद्रा को कहा जाता है। उसी तरह देखिए इसमें उन्नीस सौ चौरानवे में आरआरबी कोलकाता में परीक्षा में पूछे गए प्रश्न है। इतिहास से संबंधित देख लीजिए आप लोग। हेल हेल्डविन के भव्य मंदिर के निर्माण हो, होलेस शासकों द्वारा करवाया गया था। गुप्त वंश का स्थापना श्री गुप्त ने को माना जाता है। गुप्त वंश के स्थापना स्थापक जो है श्री गुप्त को माना जाता है। गुप्त शासक समुद्र के भारत को नेपोलियन कहा जाता है। गुप्त शासक समुद्र गुप्त को भारत का नेपोलियन भी कहा जाता है। मुगल बादशाह अकबर के दरबार में टोडरमल राजमंत्री था। मुगल बादशाह अकबर के दरबार में टोडरमल राजमंत्री था। क्या था? राजमंत्री था। महात्मा गांधी का जन्म दो अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को गुजरात में पोरबंदर नामक स्थान पर हुआ था। यह इतिहास से संबंधित प्रश्न आए थे जो आप लोगों को मैं बता रहा हूँ। उन्नीस सौ बारह में दिल्ली भारत की राजधानी बनी थी। कब बनी थी भारत की राजधानी? तो उन्नीस सौ बारह में बनी थी। पृथ्वी का घूर्णन व्यास बारह हजार सात सौ चौदह किलोमीटर प्रति है। पृथ्वी का घूर्णन व्यास क्या है? बारह हजार सात सौ चौदह दिया गया हुआ। साथ ही साथ देखिए इसमें मिट्टी की कटाई का मुख्य कारण क्या होता है? जंगलों की कटाई। मिट्टी की कटाई का मुख्य कारण जंगलों की कटाई होती है। हेमेटाइट अयस्क को लोहा का निष्कर्षण किया जाता है। हेमेटाइट अयस्क से लोहा का निष्कर्षण किया जाता है। चाय की खेती गर्म एवं आर्द्र जलवायु क्षेत्र में की जाती है। भूगोल से संबंधित देखिए प्रश्न जो है उन्नीस सौ चौरानवे में कोलकाता बोर्ड में जो आया हुआ है प्रश्न, वही मैं आप लोगों को बतला रहा हूँ। ये सारा प्रीवियस ईयर्स का प्रश्न है। नन्हा सो जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह मुंबई देश का सबसे बड़ा कंटेनर बंदरगाह है। सबसे बड़ा कंटेनर बंदरगाह जो है जवाहरलाल नेहरू नेहा सो जो है मुंबई में है।
कैबिनेट मिशन 16 मई 1946 को सिफारिश पर संविधान सभा का गठन हुआ था। कैबिनेट मिशन का जो है 16 मई 1946 में सिफारिश पर संविधान का गठन हुआ था। राष्ट्रपति भारत का प्रथम नागरिक है, होता है। राष्ट्रपति जो है भारत का प्रथम नागरिक होते हैं। ये सब जो है आप लोगों को पूछे हुए प्रश्न है। पहली बार उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था। पहली बार जो बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था तो चौदह बैंकों को राष्ट्रीयकरण किया गया हुआ था। ध्वनि को डेसिमल से मापा जाता है। ध्वनि को हम किससे मापते हैं? डेसिबल से मापते हैं। कांच से गुजरने वाले समय बैगनी रंगों को गति सबसे कम होती है। कांच से गुजरने पर सबसे कम जो रंग दिखती है वो बैगनी रंगों का दिखती है। उन्नीस सौ चौरासी में भोपाल गैस त्रासदी में मिथाइल ओसोसाइटेन नामक गैस का रिसाव हुआ था। उन्नीस सौ चौरासी के भोपाल गैस जो रात्रि सादरी हुआ था उसमें मिथाइल ओसोसाइनेट नामक गैस जो है रिसाव हुआ था। सिने, सिनेबार का पारा का यस्क है। पारा का यस्क कौन है? सिनेबार। ये सब रासायनिक विज्ञान से संबंधित है। जीव विज्ञान से देखिए प्रश्न दिए गए हैं। सभी विषयों से प्रश्न जो है जीके जीएस का आया हुआ है वो मैं आप लोगों को बतला रहा हूँ। ये सब प्रीवियस ईयर्स का प्रश्न है। मुरसुती, मवाड़ी एवं जफराबादी और मोइनी ये सभी भैंस की मुख्य नस्लें हैं। इलायची का मसालों का रानी कहा जाता है। इलायची है जो मसालों का रानी कहा जाता है। दालचीनी का प्रथम वृक्ष के छाल से होती है। दालचीनी का प्राप्ति वृक्ष की छाल से होती है। सिस्टम नेचर लीनियस की पुस्तक है। सिस्टम नेचर जो है लिनियस का पुस्तक है। लिनियस को आधुनिक वर्गीकरण का पिता भी कहा जाता है। लिनियस को क्या कहा जाता है? आधुनिक वर्गीकरण का पिता भी कहा जाता है। बांग्लादेश की मुद्रा टका कहा जाता है। बांग्लादेश की मुद्रा को क्या कहा जाता है? टका कहा जाता है। बकरी के संदर्भ में अनुसंधान हेतु केंद्रीय अनुसंधान संस्था की स्थापना उत्तर प्रदेश में मथुरा में मखदूम में की गई है। मखदूम में की गई है। बकरी जो है, बकरी के पालन पोषण के लिए जो संस्था बनाई गई है वो कहाँ बनाई गई है? उत्तर प्रदेश में मखदूम में बनाई गई है। जोरबीर, जोरबीर जो है में ईट का पर राष्ट्रीय अनुसंधान केंद्र है। जोरबीर जो है ईट का राष्ट्रीय अनुसंधान केंद्र है। भूमि का अध्ययन का पेडोलाइज कहते हैं। भूमि के अध्ययन को क्या कहते हैं? पेडोलाइज कहते हैं। उसी तरह देखिए उन्नीस सौ चौरानवे में सिकंदराबाद में पूछे गए प्रश्न जो है प्रीवियस ईयर्स का, जो मैं आप लोगों को बतला रहा हूँ। इतिहास का देखिए, विशाखदत्त रचित पुस्तक का नाम समुद्र राक्षस है। विशाखदत्त रचित पुस्तक का नाम समुद्र राक्षस है। इब्राहिम लोदीन, लोदीन वंश का अंतिम शासक था। इब्राहिम लोदीन था जो इब्राहिम लोदीन वंश का अंतिम शासक था। बाबर को भारत पर आक्रमण करने के लिए निमंत्रण पंजाब के शासक दौलत खान लोदी एवं इब्राहिम लोदीन के चाचा आलम खान ने दी थी। बाबर को भारत पर आक्रमण करने के लिए किसने न्योता दी थी? दौलत खान लोदी एवं इब्राहिम लोदीन के चाचा आलम खान लोदी, आलम खान ने दी थी। इब्राहिम लोदीन एक बार बाबर के मध्य इक्कीस अप्रैल पंद्रह सौ छब्बीस में पानीपत के मैदान में युद्ध हुआ था। एक बार कहाँ मैदान में युद्ध हुआ था? तो पानीपत के मैदान में युद्ध हुआ था, जो आप लोग इक्कीस अप्रैल पंद्रह सौ छब्बीस में हुआ था। उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में आजाद हिंद फौज का गठन हुआ था। कब आजाद हिंद फौज का गठन हुआ था? उन्नीस सौ बयालीस में। उन्नीस सौ बयालीस में आजाद हिंद फौज का जो सुभाष चंद्र बोस ने बनाई थी उनका गठन हुआ था। भारत के प्रथम लेड रेल लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में प्रारंभ हुआ था। भारत में प्रथम रेल कौन किसने करवाया था? लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में प्रारंभ हुआ था। उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी में रूसी क्रांति हुई थी। कब रूसी क्रांति हुई थी? उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी में।
रॉबर्ट वालपोल इंग्लैंड का प्रथम प्रधानमंत्री थे। इंग्लैंड का प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे? रॉबर्ट वालपोल थे। लंदन में इंडिया हाउस स्थित है। कहाँ इंडिया हाउस स्थित है? तो लंदन में आप हम लोग का इंडिया हाउस स्थित है। सारावती नदी पर गरसोप्पा जलप्रपात स्थित है। सारावती नदी पर गरसोप्पा जोग जलप्रपात स्थित है। भारत के सबसे बड़ा कृषि प्रायोगिक फॉर्म अंबाला में अवस्थित है। भारत का जो सबसे बड़ा कृषि प्रयोग है जो फॉर्म अंबाला में स्थित है। राष्ट्रीय समुद्री विज्ञान संस्था गोवा में स्थित है। राष्ट्रीय जो समुद्री विज्ञान संस्था है वो कहाँ स्थित है? गोवा में हम लोग का स्थित है। शिक्षा समवर्ती सूची के अंतर्गत आता है। शिक्षा कौन सा सूची के अंतर्गत आता है? तो समवर्ती सूची के अंतर्गत आता है। पांचवें विषय तक राज्य सूची में से सर्ववर्ती सूची में संस्थात्मक जैसे शिक्षा, वन एवं वन जीवों एवं परीक्षाओं, संरक्षण, नाप तौल एवं अन्य प्रशासन, उच्च न्यायालय एवं उच्च न्यायालय के अलावा सभी न्यायालयों का गठन एवं संगठन को बारहवें संवैधानिक संशोधन के अंतर्गत आता है। बयालीसवें संवैधानिक संशोधन के अंतर्गत आता है। ठीक है, उसी तरह उपराष्ट्रपति राज्यसभा को पदेन अध्यक्ष होते हैं। उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष जो होते हैं। डायोड का इस्तेमाल प्रत्यावर्ती धारा को निष्ठ दृष्ट धारा में बदलने के लिए किया जाता है। डायोड का इस्तेमाल प्रत्यावर्ती धारा को दृष्टि धारा में बदलने के लिए किया जाता है। निर्वात में ऊष्मा का विकिरण का वेग प्रकाश के बराबर होता है। निर्वात में ऊष्मा विकिरण का वेग प्रकाश के बराबर होता है। ये जो है आप लोगों को भौतिक विज्ञान से संबंधित प्रश्न है। शुष्क सेल नियोड में कैंडलियम होता है। शुष्क सेल में नियोड में कैंडलियम होता है। उसी तरह बात करें पानी के किसी द्रव में जीरो से दस तक के गर्म करने पर उसमें आयतन में घटने एवं वृद्धि होने लगता है। घटने के बाद वृद्धि फिर होने लगता है। अगर जीरो से दस डिग्री तक गर्म करते हैं तो प्रकाश का रंग कोणार्क एवं आयाम से संबंधित है। प्रकाश का रंग जो है कोणार्क एवं आयाम से संबंधित है। रासायनिक विज्ञान से संबंधित देखिए प्रश्न है। लाफिंग गैस का रासायनिक नाम नाइट्रोजन ऑक्साइड एन टू ओ है। मोनोजाइट थोरियम का अयस्क है। मोनोजाइट क्या है? थोरियम का अयस्क है। मोनोजाइट केवल केरल के समुद्री तट पर बालू में प्रचुर मात्रा में पाई जाता है। कहाँ पाई जाते हैं? केरल के जो बालू है उसमें प्रचुर मात्रा में पाई जाते हैं। हेमेटाइट लोहा का अयस्क है। हेमेटाइट किसका अयस्क है? लोहा का अयस्क है। जब लोहे में जंग लगता है तो लोहे का वजन बढ़ जाता है। क्या होता है? लोहे का वजन बढ़ जाता है। तांबे को उत्कृष्ट धातु कहा जाता है। तांबे को क्या कहा जाता है? उत्कृष्ट धातु कहा जाता है। और यह क्लोराइड का उपयोग सर्प विशेष रोधी सुई बनाने में होता है। और यह क्लोराइड का उपयोग सर्प विशेष रोधी सूची सुई बनाने में किया जाता है। धमनियों का रक्तचाप दाब उच्च होता है। धमनियों का रक्तचाप क्या होता है? उच्च होता है। एल्युमिनियम एवं भयंकर रोग है। एल्युमिनियम एक भयंकर रोग है जिसमें खून बनाने वाले अंग श्वेत रक्तकणों की मात्रा में अधिकता पैदा करती है। एल्युमिनियम जो है एक भयंकर रोग है और जिसमें खून बनाने वाली अंग श्वेत रक्त कणों को मात्रा में अवधि अधिकता पैदा करती है। शैवाल में खाद्य पदार्थ स्टार्च के रूप में उपस्थित रहता है। शैवाल जो है, शैवाल में खाद्य पदार्थ एवं स्टार्च के रूप में उपस्थित रहता है। जीवाणु पॉलीसेकेराइड की बनी होती है। जीवाणु जो है पॉलीसेकेराइड की बनी होती है। पंद्रह जनवरी को प्रतिवर्ष भारत के थल सेना दिवस मनाया जाता है। क्या क्या मनाया जाता है? थल सेना दिवस। तो पंद्रह जनवरी को थल सेना दिवस मनाया जाता है।
प्राचीन देखिए आरआरबी भोपाल में दो हज़ार उन्नीस सौ चौरानवे में पूछे गए प्रश्न जो है, ये इतिहास का प्रश्न है। गंग, गंग वंश के शासकों ने पुरी स्थित जगन्नाथ मंदिर को बनवाया था। जगन्नाथ मंदिर को किसने बनवाया था? तो गंग वंश के शासकों ने बनाया था। महाभारत का प्राचीन नाम जय संहिता है। महाभारत का प्राचीन नाम क्या है? जय संहिता है। सबसे प्राचीन वेद श्री वेद है। सबसे प्राचीन वेद जो है क्या है? श्री वेद है। सबसे नए वेद देखिए, सबसे श्री वेद जो है, श्री वेद में आयुर्वेद, धन्वंतरी, ये सब वेदों का नाम दिया गया हुआ है। खजुराहो के मंदिर का निर्माण एक हजार वर्ष पहले हुआ था। खजुराहो के मंदिर का निर्माण कब हुआ था? एक हजार वर्ष पहले। खारवेल का हाथी गुफा अभिलेखक है जो उड़ीसा राज्य में स्थित है। खारवेल का हाथी गुफा अभिलेखक है जो उड़ीसा में राज्य में स्थित है। माध्यमिक काल भारत का इतिहास माध्यमिक काल से संबंधित है। रामतनु पांडे तानसेन का असली नाम था। रामतनु पांडे तानसेन का असली नाम था। जलालुद्दीन अकबर को प्रथम सामाजिक सुधार करने वाले मुसलमान शासक माना जाता है। जलालुद्दीन जो है अकबर को प्रथम सामाजिक सुधार करने वाला मुसलमान शासन शासक माना जाता है। विजयनगर में शासकों में सबसे महान कृष्णदेव राय को माना जाता है। किसको माना जाता है? कृष्ण कृष्णदेव राय को सबसे महान माना जाता है। उसी तरह हम बात करें भूगोल से संबंधित प्रश्न, तो गोकल कक झरना बंगोगावी कर्नाटक में स्थित है। गोकक झरना जो बेलगावी में स्थित है। संसार का सबसे गहरा महासागर प्रशांत महासागर। संसार का सबसे गहरा महासागर कौन सा है? प्रशांत महासागर है। संसार का सबसे बड़ा द्वीप ग्रीनलैंड है। संसार का सबसे बड़ा द्वीप जो है कौन है? ग्रीनलैंड है। ब्राजील में उष्णकटिबंधीय बंधक धनस्थल को कंपोस्ट कहते हैं। क्या कहते हैं? कंपोस्ट कहते हैं। ब्राजील के उत्कृष्ट कटीय कटिबंधक को क्या कहते हैं? कंपोस्ट कहते हैं। राष्ट्रपति अपना त्याग पत्र उपराष्ट्रपति को सौंप सकता है। राष्ट्रपति को महाअभियोग के प्रक्रिया अनुच्छेद इकसठ के से हटाया जा सकता है। अनुच्छेद इकसठ के तहत राष्ट्रपति को हटाया जा सकता है। अभी तक भारत में किसी भी राष्ट्रपति को महाभियोग द्वारा हटाया नहीं गया है। अभी तक जो है भारत में किसी भी राष्ट्रपति को नहीं हटाया गया हुआ है। भौतिक विज्ञान से संबंधित देखिए प्रश्न है, अवतल दर्पण का प्रयोग हजामित दर्पण में किया जाता है। हजामित मतलब दाढ़ी बनाने में जो भी दर्पण होता है उसे अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। ट्रांजिस्टर का आविष्कार उन्नीस सौ अड़तालीस में हुआ था। ट्रांजिस्टर का आविष्कार कब हुआ था? उन्नीस सौ अड़तालीस में हुआ था। ताप कम होने पर गैस का ध्वनि की चाल पर दाब का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। जब ताप को कम कर दीजिएगा तो गैस की ध्वनि में कोई भी प्रभाव, दाब पर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता है। हाइड्रोजन में ध्वनि का वेग सी ओ टू में ध्वनि के वेग से अधिक होता है। हाइड्रोजन ध्वनि का वेग में सी ओ टू के ध्वनि का वेग से अधिक होता है। उसी तरह बात करें तो ध्वनि का अपवर्तन के कारण ध्वनि के दिन के अपेक्षा रात में अधिक सुनाई देती है। ध्वनि जो है अपवर्तन के कारण दिन के अपेक्षा रात में अधिक सुनाई देती है। उन्नीस सौ बयासी में आयात निर्यात बैंक का स्थापना हुआ था। मतलब डिपॉजिट विड्रॉवल का जो बैंक स्थापना हुआ था उन्नीस सौ बयासी में हुआ था।
सन उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में भारत के अंतरिक्ष आयोग का अंतरिक्ष विभाग का स्थापना हुआ था। अंतरिक्ष जो विभाग है उसमें नासा हो गया, ये सब, ये सब का स्थापना कब हुआ था? उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ था। सी ओ टू और एन ओ टू अम्लीय वर्षा मुख्य कारण है। सी ओ टू एवं एन ओ टू अम्लीय वर्षा का मुख्य कारण है। पृथ्वी मिसाइल का भारत का प्रथम युद्ध मिसाइल कहा जाता है। पृथ्वी मिसाइल है जो भारत का प्रथम युद्ध मिसाइल भी कहा जाता है। हैदराबाद और सिकंदराबाद को जुड़वा शहर के नाम से भी जाना जाता है। हैदराबाद और सिकंदराबाद को क्या नाम से जाना जाता है? जुड़वा शहर के नाम से भी जाना जाता है। बांग्लादेश में गंगा नदी का पद्मा कहा जाता है। गंगा नदी को बांग्लादेश में पद्मा कहा जाता है। पलेसबल गुड अर्थ पुस्तक के लेखक हैं। पल एस बट गुड अर्थ पुस्तक का लेखक हैं। आरआरबी मुंबई दो हज़ार चौरानवे में पूछे, सॉरी उन्नीस सौ चौरानवे में पूछे गए प्रश्न जो है आए हुए प्रश्न है, प्रीवियस ईयर्स का है ये प्रश्न जो आप लोगों को। गौतम बुद्ध का एशिया का सैरानी कहा जाता है। क्या कहा जाता है गौतम बुद्ध को? एशिया का सैरानी कहा जाता है। गौतम बुद्ध बौद्ध धर्म का स्थापना गौतम बुद्ध ने किया था। गौतम बुद्ध का जन्म नेपाल के तिहाड़ी में स्थित कपिलवस्तु के लुम्बिनी ग्राम में वाक्य रूप से पाँच सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में हुआ था। गौतम बुद्ध का प्रथम उद्देश्य का धर्मचक्र परिवर्तन कहा जाता है। गौतम बुद्ध का प्रथम उद्देश्य था धर्मचक्र परिवर्तन कहा जाता है। अंग्रेजों ने पेशवा के साथ बेसिंग की संधि की थी। अंग्रेजों ने पेशवा के साथ बेसिंग की संधि भी की थी। शाहजहां द्वारा मोती मस्जिद का निर्माण करवाया गया था। शाहजहां द्वारा मोती मस्जिद का निर्माण करवाया गया था। सासाराम में शेरशाह का मकबरा स्थित है। सासाराम में कहाँ स्थित? शेरशाह का मकबरा कहाँ स्थित है? तो सासाराम में स्थित है। सुभाष चंद्र बोस ने दिल्ली चलो का नारा लगा दिया था। दिल्ली चलो के नारा किसने दिया था? तो सुभाष चंद्र बोस ने ये दिया था। मैसूर का शासक टीपू सुल्तान था। मैसूर का शासक कौन था? टीपू सुल्तान था। सतलज नदी पर भा, भाखड़ा नांगल बांध स्थित है। सतलज नदी पर भाखड़ा नांगल बांध स्थित है। जवाहर सुरंग भारत के सबसे बड़ा लंबी सुरंग है। जवाहर सुरंग जो है भारत के लंबी सुरंग है। कर्नाटक में बांदीपुरी राष्ट्रीय उद्यान स्थित है। कर्नाटक में बांदीपुरी राष्ट्रीय उद्यान स्थित है। ये सब जो भी प्रश्न मैं आप लोगों को बतला रहा हूँ ये सब पूछे हुए प्रश्न है जो उन्नीस सौ चौरानवे में पूछे गए थे आरआरबी में। ने जापान के करेंसी है। ने जो है जापान का करेंसी है। चीन अभ्रक का सबसे बड़ा उत्पादन देश है। अभ्रक जो है सबसे ज्यादा कौन उत्पादन करता है? तो वो चीन है। अभ्रक का उत्पादन में अन्य देश भारत, संयुक्त राज्य अमेरिका एवं ब्राजील, दक्षिण America, Africa, Tanzania, Zambia, Norway, Karnataka, Malagasy, रूस, इन सब राज्यों देशों कंट्रियों में भी अभ्रक उत्पादन किया जाता है। वन अवसर शक्ति का सात सौ छियालीस वाट के बराबर होता है। वन अवसर शक्ति सात सौ छियालीस वाट के बराबर होता है। ये सब जो प्रश्न है जो आप लोगों को भौतिक विज्ञान से संबंधित प्रश्न है। किसी तरह से एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाले बल को दाब कहते हैं। क्या कहते हैं? दाब कहते हैं। किसी सतह पर एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाले बल को दाब कहते हैं। वायुमंडल दाब टेन के पावर फाइव यूनिट प्रति मीटर स्क्वायर के बराबर होता है। वायुमंडलीय दाब जो है टेन के पावर फाइव न्यूटन प्रति मिनट स्क्वायर के बराबर होता है। हाइड्रोलिक लिफ्ट पास्कल के नया के नियम पर कार्य करता है। हाइड्रोलिक जो है लिफ्ट पास्कल के नए नियम पर आधारित है, कार्य करता है।
सोडियम धातु क्लोरीन के जलकर सोडियम क्लोराइड बनाती है। सोडियम धातु एवं क्लोरीन में जलकर सोडियम क्लोराइड बनाया जाता है। आविष्कारक का समग्रन बढ़ाने के रासायनिक अभिक्रिया की दर बढ़ जाती है। अभिकारक का सांद्रण बढ़ाने पर रासायनिक अभिक्रिया का दर बढ़ जाता है। पीएच का पूरा नाम पोटेशियम ऑफ हाइड्रोजन होता है। पीएच का पूरा नाम क्या होता है? पोटेशियम ऑफ हाइड्रोजन कहा जाता है। रंगा टंका टिन का एवं सीसा का मिश्र धातु है। रंगा टीना टीन एवं सीसा का मिश्र धातु है। फलों के उत्पादन को हॉर्टिकल्चर कहते हैं भी। फलों के उत्पादन को हॉर्टिकल्चर कहते हैं। असम राज्य का मुख्य त्यौहार बिहू है। असम राज्य में मुख्य त्यौहार क्या है? बिहू है। अर्जुन पुरस्कार प्रारंभ हुआ था उन्नीस सौ इकसठ में हुआ था अर्जुन पुरस्कार। ध्यानचंद्र स्टेडियम लखनऊ में स्थित है। ध्यानचंद्र स्टेडियम कहाँ स्थित है? तो लखनऊ में। ब्रुसेल्स में नोटो का मुख्यालय स्थित है। ब्रुसेल्स में नोटो का मुख्यालय स्थित है। मिहिर सेन इंग्लिश चैनल पार करने वाली पहली भारतीय थी। मिहिर सेन जो है इंग्लिश चैनल पार करने वाली भारतीय महिला थी पहली। कोलकाता में राष्ट्रीय पुरस्कार स्थित है। कोलकाता में राष्ट्रीय पुरस्कार स्थित है। ये देखिए जो है आज मैं इतना ही प्रश्न को छोड़ता हूँ। साथ ही साथ आप लोगों को पर डे सौ प्रश्न करवाऊंगा, जो कि आपको railway group D, railway technician, LLP, NTPC सभी में आप लोगों को ये प्रीवियस ईयर्स का प्रश्न है। और अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक एवं शेयर जरूर कर दीजिएगा। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।